Welcome you all guys, I hope you are doing well. PKR TECH CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम गेट 2021 के लिए नेटवर्क थ्योरी की सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। प्रीवियस वीडियो में हमने Norton's Therom से रिलेटेड कुछ ऐसे क्वेश्चन किए थे जो बेसिक क्वेश्चन से थोड़े डिफरेंट थे। इस तरह के क्वेश्चन आने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं गेट एग्जाम में या फिर किसी भी अदर एग्जाम में। आज हम Norton's Therom से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन और डिस्कस करेंगे, उससे आपको और ज़्यादा क्लियरिटी होगी कि किस तरीके से अपने Norton's Therom को डील करना चाहिए। तो आप मेरा कोर्स प्रीफर कर सकते हैं गेट के लिए, S S C J E के लिए, P S P C L, I E S, U P P C L, N L C, P G C I L, R S M S S B या फिर किसी भी स्टेट JE AE या फिर गेट या आई ई एस के लिए आप मेरा कोर्स प्रीफर कर सकते हैं। साथ ही जहाँ भी आपको टेक्निकल में नेटवर्क थ्योरी देखने को मिलता है वहाँ भी आप मेरा कोर्स प्रीफर कर सकते हैं, क्योंकि ऑलमोस्ट सभी कोर्सेज में जहाँ भी आपको नेटवर्क थ्योरी देखने को मिलेगा, थ्योरिटिकल और न्यूमेरिकल दोनों ही तरह के पोर्शन इंपॉर्टेंट रहते हैं। किसी भी एग्जाम में किसी भी पोर्शन से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बट बिफोर we begin, मेरा नाम है प्रदीप कुमार और मैं अनअकैडमी पर भी पढ़ाता हूँ। आज हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे Norton's Therom से रिलेटेड। तो फर्स्ट क्वेश्चन अपने डिस्कस करते हैं, क्या पूछा गया है, find the short circuit current with respect to A and B. तो ए एंड बी, ए यहाँ पे है और बी पॉइंट यहाँ पे है, तो आपको इसके रिस्पेक्ट में short circuit current find out करना है। देखिए Norton's Therom में दो तरह के फंडे होते हैं, आपको एक तो I S C calculate करना रहता है, दूसरा आप आर एन या फिर आर टी एच बोल सकते हैं, उसको कैलकुलेट करना रहता है। लेकिन अपने यहाँ पे जो पूछा गया है सिर्फ आपसे तो शॉर्ट सर्किट करंट पूछा गया है, तो अपने सिर्फ शॉर्ट सर्किट करंट पे फोकस करेंगे, आर टी एच या आर एन पे फोकस करने की कोशिश नहीं करेंगे। ठीक है, तो अपने को जो मेथड दिखाई दे रहा है, सबसे पहले अपने ए और बी को शॉर्ट करेंगे। ए और बी को शॉर्ट करके यहाँ पे करंट शो कर देंगे कि इसमें से I S C current flow कर रही है। इसके अलावा आपको दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे एक current source है जो कि Independent current source है। Independent current source की जो वैल्यू है वो करंट की वैल्यू है I equal to five at an angle of forty five degree. इसका मतलब कोई ऐसी करंट है जो 45 डिग्री एंगल पर जा रही है और उसका मैग्नीट्यूड 5 है। तो सेकंड जो अपने को बात करनी रहती है I S C के वैल्यू, अगर मैं बात करूं किस कितनी कितनी हो गई, तो I S C के वैल्यू जो आपको यहाँ देखने को मिल रही है, तो इस ब्रांच और इस ब्रांच में जाने वाली करंट का सम ही I S C के वैल्यू होगी। तो इस ब्रांच में जो जाने वाली करंट होगी वो 5 at an angle of 45, ये तो अपने को सामने ही दिखाई दे रहा है। लेकिन दूसरी बात अपने समझ में आ रही है कि यहाँ से जो करंट है वो अपने को फाइंड आउट करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे जो अपने को दे रखा है वो वोल्टेज सोर्स दिखाई दे रहा है।
यहाँ current source होने की वजह से आपको डायरेक्ट ही करंट दिखनी थी, लेकिन यहाँ पे वोल्टेज सोर्स की वजह से आपको डायरेक्ट करंट दिखाई नहीं दे रही है, तो आपको करंट निकालना पड़ेगा। निकालने के लिए अपने क्या करते हैं, सबसे पहले इसको कोई भी एक ग्राउंड पोटेंशियल मान लेंगे। मैं इसको ग्राउंड पोटेंशियल मान लेता हूँ जीरो और ये जीरो। तो यहाँ से यहाँ जाने में पोटेंशियल राइज होता है, तो अपने इसको बात को डायरेक्ट ही देख लेते हैं। यहाँ से यहाँ जाने में पोटेंशियल राइज हो रहा है। अब इस पूरे लूप के अंदर, यहाँ से इस पूरे लूप में बात करता हूँ, इस पूरे लूप में आपको एक ही वोल्टेज सोर्स दिखाई दे रहा है। कितना दिखाई दे रहा है, ten root two at an angle of ninety degree. और इसके साथ में आपको दिखाई दे रहा है कि एक ही इम्पीडेंस है, ये जेड, इसको जेड मान लेते हैं, ठीक है। अब इस जेड इम्पीडेंस की वैल्यू को कैलकुलेट करने की बात करता हूँ, किस तरीके से वैल्यू को कैलकुलेट करने के। जेड की जो वैल्यू मैं लिखता हूँ, मैग्नीट्यूड निकालने की अगर मैं बात करता हूँ तो x square plus y square, इसको मैं इससे लिख सकता हूँ एक्स प्लस जे वाई, ठीक है। जब भी आपको जेड की जो ये होता है अपना रियल पार्ट और ये होता है अपना इमेजिनरी पार्ट, तो इसका मैग्नीट्यूड जो लिखते हैं अपने x square plus y square लिखते हैं। एक्स की वैल्यू वन है, वाई की वैल्यू वन है, तो वन प्लस वन इसके मैग्नीट्यूड आ जाएगा अंडर रूट टू, ठीक है। ये तो मैग्नीट्यूड की बात आ गई। अब अपने को सपोज कीजिए कि आपको एंगल की बात करनी है, तो एंगल की बात मैं किस तरीके से करूँगा। एंगल की बात करने के लिए मैं सिंपल सा फॉर्मूला अप्लाई करूँगा। अगर मेरे को थीटा कैलकुलेट करना है, सपोज कीजिए थीटा एंगल है, तो tan inverse y by x, तो मैंने क्या बताया था, एक्स प्लस आयोटा वाई, ठीक है। तो यहाँ पे टेन इनवर्स वाई की वैल्यू कितनी है, वन है, और एक्स की वैल्यू कितनी है, वन है, तो इसका मतलब टेन इनवर्स वन आ गया। टेन इनवर्स वन कितना होता है, फोर्टी फाइव डिग्री। अब मैं अगर जेड की बात डायरेक्ट ही कर लेता हूँ कि जेड की मैग्नीट्यूड और जो एंगल है वो टोटल कितना होगा, तो अपने जेड की वैल्यू जो यहाँ पे देखने को लिख रही है, इसको अपने लिख सकते हैं z equal to under root two, इसका magnitude at an angle of forty five degree. अब इस लूप की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है स्पष्ट ही कि एक ही आपका वोल्टेज सोर्स है प्लस एक आपका इम्पीडेंस है। तो अगर मैं लिखने की बात करूं तो अगर मेरे को I current लिखने की बात करता हूं तो V divide by Z लिखता हूं, और वी की वैल्यू है tan root two at an angle of ninety degree, या फिर इसको इस तरीके से देख लीजिए, tan root two at an angle of ninety degree, ठीक है, tan root two at an angle of ninety degree, और जेड का magnitude root two at an angle of forty five degree. अब इसको डिवाइड करेंगे तो रूट टू से रूट टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे टेन आपके पास सामने आ जाएगा। अब दो तरह की बातें होती है, जब भी आपको इस तरह के फेजर एंगल देखने को मिलते हैं तो आपको इस तरीके से बातें ध्यान में रखनी है। अगर Z at an angle of theta one है और Z two at an angle of theta two है, ये इस तरह के डिवाइडेशन में है, तो जो मैग्नीट्यूड होगा वो तो Z one by Z two होगा, ये तो सबको पता लग रहा है। लेकिन जो एंगल होगा वो कितना होगा, जब भी डिवाइड में है तो theta one minus theta two, इसको याद रख लीजिएगा आप।
इसका मेथड होता है न्यूमेरिकल थोड़ा सा मतलब इसका डेरिवेशन होता है, आप डायरेक्ट इसको समझ सकते हैं, लेकिन अपने को क्या करना है, न्यूमेरिकल करना है, तो आप इसको डायरेक्ट ऐसे रखिए, जब भी डिवाइडेशन में हो तो इनको सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। इसका अलावा आप अगर अपने को सेकंड केस देखने को मिलता है, सेकंड केस किस तरीके से लिखता है कि Z one at an angle of theta one, इसको मल्टीप्लाई कर दिया जाता है Z two at an angle of theta two. तो आप इसको किस तरीके से समझेंगे, इसको समझेंगे जो मैग्नीट्यूड होगा जेड वन जेड टू होगा और जो एंगल होगा theta one plus theta two होगा। ठीक है, ये इतनी बात आप समझते होंगे। ठीक है, तो इतनी बात आप समझते होंगे। तो अब यहाँ पे आपको स्पष्ट ही दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे डिवाइड है। देखिए ten root two root two से रूट टू कैंसिल हो गया, टेन आ गया, मैग्नीट्यूड की बात होगी टेन आ गया। ठीक है, अब एंगल की बात करते हैं तो एंगल जो होंगे जब डिवाइड होता है तो सब्ट्रैक्ट हो जाएँगे, तो एंगल होगा ninety minus forty five degree, तो एंगल होगा आपका रिमेनिंग फोर्टी फाइव डिग्री। तो ये फोर्टी फाइव डिग्री एंगल आपको दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब मेरे को आई की वैल्यू यहाँ से लिखने को आ गई है। अब इस आई की वैल्यू को लिखने को आ गई है। अब I plus five at an angle of forty five degree, इन दोनों का सम होगा वही I S C के बराबर होगा और I S C ही अपन को कैलकुलेट करना है। तो I S C equal to five at an angle of forty five degree and plus ten at an angle of forty five degree. अब आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी आपका एंगल सेम हो तो आप डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं। टेन प्लस फाइव कितना होगा, fifteen at an angle of forty five degree. कैसे, देखिए आपको अगर ये एक, ये आपका एक फेजर है, ये एक फेजर है जीरो डिग्री पे सपोज कीजिए एक फेजर है, इसके अंदर अगर मैं इस मैग्नीट्यूड का फेजर को ऐड कर देता हूँ तो देखिए ये फेजर की लेंथ क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, बढ़ जाएगी। लेकिन इसी बजाय अगर ये जीरो डिग्री पे होता और ये कुछ एंगल 45 डिग्री पे होता या किसी भी डिग्री पे होता, सॉरी 30 डिग्री के मान लेते हैं ये होता, तो ये इसकी डायरेक्ट बढ़ने के बजाय यहाँ बीच में कुछ ना कुछ अपने पास रिजल्टेंट निकल गया था। ये वेक्टर में आप जानते हैं बेसिक है, तो आपको इस तरीके से देखना चाहिए। ठीक है, तो इस ये क्वेश्चन अपना इजी वे में सॉल्व हो गया। अपने को I S C के वैल्यू कैलकुलेट करनी थी, तो इसमें बेसिकली अपने एसी सोर्स को देखा कि एसी सोर्स को आपको किस तरीके से डील करना है। एसी सोर्स में आपको सिंपल आपको जो KVL KCL लगानी होती है वो तो सिंपल होती है, लेकिन आपको क्या ध्यान रखना होता है, उसका एंगल बिल्कुल कभी भी इग्नोर नहीं करना होता है। एंगल को बिल्कुल साथ में लेके फेजर सम करना होता है, ना कि आप डायरेक्ट सम कर देंगे। एल्जेब्रिक सम पे आपको नहीं जाना होता है। हमेशा ही आप एसी के जब भी क्वेश्चन सोल्व करें तो आप हमेशा ही फेजर सम करने की कोशिश कीजिएगा। कोशिश नहीं, आपको करना ही फेजर सम है, अदरवाइज आपका आंसर गलत आ जाएगा। ठीक है, तो आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है। आगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Find the short circuit current and open circuit voltage with respect to A and B. तो अपने को यहाँ पे ए पॉइंट यहाँ दिया है और बी पॉइंट यहाँ दिया है। इसके रिस्पेक्ट में आपको पहले तो short circuit current find out करना है, दूसरा आपको open circuit voltage find out करना है। देखिए जब भी पहले शॉर्ट सर्किट करंट की बात करूँगा तो पहले ही इसको शॉर्ट करके यहाँ पे I S C बना देता हूँ मैं। इतनी सी बात करता हूँ मैं सिंपली।
तो ये मैं बात कर देता हूँ, आई एस सी यहाँ पे बना देता हूँ। अब आई एस सी जैसे ही आपने बनाया तो ये एक सर्किट आपका कंप्लीट हो गया। जब भी सर्किट आपका कंप्लीट हो गया तो यहाँ पे करंट सोर्स है, करंट सोर्स कितना, क्या करंट सोर्स की प्रॉपर्टी है, ये बोलेगा कि इस सर्किट के अंदर चाहे कुछ भी हो जाए मैं तो थ्री एम्पियर करंट का फ्लो कराऊंगा, चाहे आप सीरीज में वोल्टेज सोर्स लगा दीजिए, चाहे कुछ भी रेजिस्टेंस लगा दीजिए, लेकिन ये मैं तो Ideal current source हूँ, मैं तो थ्री एम्पियर करंट फ्लो कराऊंगा। तो यहाँ से करंट जाएगी थ्री एम्पियर और इसके बाद में आई एस सी की वैल्यू भी कितनी आ जाएगी, थ्री एम्पियर। इस तरह का क्वेश्चन मैंने बेसिक के अंदर बताया था, बस वहाँ Norton's Therom नहीं थी, सिंपली मैंने क्वेश्चन बताया था कि इसके अंदर करंट कितना फ्लो करेगा। तो आपको डायरेक्ट करंट फाइंड आउट करना था, तो आपने क्या कह दिया, थ्री एम्पियर कह दिया होगा वहाँ पे। तो सिंपली बात यहाँ पे शॉर्ट सर्किट करने वाली है, बस आपको शॉर्ट सर्किट करना है और वो बेसिक का फंडा आपको लगा देना है। दूसरा अपने पास जो क्वेश्चन मैंने बताया था कि ओपन सर्किट वोल्टेज बताइए आप। ओपन सर्किट वोल्टेज के अंदर आपको क्या ध्यान रखना है कि आपको इसको ओपन रखना है, जैसे कि अपने थेवेनिन थ्योरम के अंदर रखते थे। देखिए Norton's Therom के अंदर आपको शॉर्ट करना रहता है और थेवेनिन थ्योरम के अंदर आपको ओपन करना रहता है। तो जब भी आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि KCL आपका सेटिस्फाइड नहीं हो पाएगा। ये मैंने बेसिक के अंदर बताया था कि जब भी आपका Ideal current source लगा रहता है तो उसको आप कभी भी सर्किट को ओपन नहीं रख सकते। अगर आप उस सर्किट को ओपन रखेंगे तो इसका मतलब आपका जो KCL है वहाँ पे वैलिड नहीं रह पाएगा। उसकी वजह से आपको क्या हो जाएगा, एक सर्किट जो आपने बनाया है वो इनवैलिड देखने को मिलेगा। देखिए इस Ideal current source की ये प्रॉपर्टी है कि मैं थ्री एम्पियर करंट फ्लो कराऊंगा, चाहे आप सीरीज में कुछ लगाओ। इसीलिए तो अपने क्या करते हैं, इसीलिए तो अपने ये भी करते हैं ना कि वोल्टेज सोर्स को इग्नोर कर दीजिए, लोड के पैरामीटर को कैलकुलेट करने के लिए रेजिस्टेंस को इग्नोर कर दीजिए, और आप इसको डायरेक्ट इस तरीके से बना देते हैं। बना देते हैं कि नहीं बता देते, बताइए, बना देते हैं। अब उसके बाद में आपको ए और बी दिख रहा है। अब बताइए, अब इसको शॉर्ट ही नहीं किया तो बताइए थ्री एम्पियर करंट कैसे फ्लो करेगा, ये तो कर ही नहीं पाएगा। कर ही नहीं पाएगा तो KCL आपका कैसे वैलिड हो पाएगा, KCL ही नहीं वैलिड हो पाएगा। तो इसका मतलब आपको इस तरह के क्वेश्चन का विशेष ध्यान रखना है, ठीक है। अगर आप KCL यहाँ लगाने की भी कोशिश करेंगे तो आपको स्पष्ट ही दिख रहा है, जैसे ये नोड मान लिया मैंने, जे नोड पे मेरे को KCL लगाना है, जे नोड पे इनकमिंग करंट बताइए आप कितनी है, इनकमिंग करंट है थ्री एम्पियर, इनकमिंग को पॉजिटिव माना, आउटगोइंग करंट बताइए कितनी है, आउटगोइंग करंट मेरी बता रहा है कि कुछ भी नहीं है, जीरो एम्पियर, तो जीरो एम्पियर बताइए इनकमिंग आउटगोइंग बराबर होगी क्या, देखिए कुछ भी नहीं बराबर हो पाया। तो इसका मतलब आपका यहाँ पे KCL सेटिस्फाइड नहीं कर पाया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप यहाँ पे open circuit voltage find out ही नहीं कर पाएंगे।
ठीक है, आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि आप यहाँ पे KCL अप्लाई नहीं कर पाएंगे, इसका मतलब आप ओपन सर्किट वोल्टेज भी आप फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो मैं पिछले प्रीवियस वीडियो में जो मैंने क्वेश्चन कराया था वहाँ पे भी KVL सेटिस्फाइड नहीं हो पा रहा था। उस KVL सेटिस्फाइड नहीं होने की वजह से वहाँ पे मैं करंट की वैल्यू फाइंड आउट नहीं कर पा रहा था। तो सेम कंडीशन यहाँ पे है। तो आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि जो भी आपको नेटवर्क सामने दिखाई दे रहा है वहाँ पे KVL या KCL आपका कंपलसरी सेटिस्फाइड करना ही करना चाहिए, चाहे आपका कुछ भी हो जाए। ठीक है, तो I hope आपको बड़े अच्छे से समझ में आया होंगे दोनों ही तरह के क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में भी अपने एसी सोर्सेज की बात की, सेकंड क्वेश्चन में KVL KCL, KCL की जो कहाँ आपका सेटिस्फाइड नहीं किया उसकी बात की है। ठीक है, इसको इस क्वेश्चन से या इस वीडियो से रिलेटेड किसी भी तरीके की आपको क्वेरीज हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही आप ये बता सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और किस तरह से इस तरह के और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाए जा सकते हैं वो भी आप बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। और इसके अलावा आपको किसी भी तरीके का कोई और भी डाउट हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करते, कर सकते हैं, उसका आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। उससे आपको अगर किसी भी और भी सब्जेक्ट में डाउट हो तो आप वहाँ पे पोस्ट कर दीजिएगा, आपको बिल्कुल सॉल्यूशन वहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करना है इस वीडियो को। ठीक है, जो भी आपके साथ में जो भी आपके कलीग्स हैं, जो आपको कॉलेज में हैं या फिर JE AE की प्रिपरेशन कर रहे हैं या सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे उनको ज़्यादा बेनिफिट मिल सके। हो सकता है उनके लिए कोई ऐसी चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ से देखने को मिल जाए जो उनको नहीं पता हो, तो आप उन लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उनको भी अच्छा लगे और मुझे भी अच्छा लगे कि अपना वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख रहे हैं। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अगर नहीं अच्छा लगा तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, ऐसी कोई कंपलसरी बात नहीं है। ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए क्योंकि व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। Thank you guys.